कि राम राम जी सारा नो स्वाब देट वीडियो देवेच चैनल एम एंड अचीव जी में कि तो नुपता है कि आप एटीटी उनाठ्ट रन में दी त्यारी कर रहे हैं कि आपा दो चैप्टर जो है साइंस देव कंप्लीट कर चुके हैं एक हैगा जी सेल एक हैगा जी केमिकल रियक्षिंज और एक्विशन अज जो नमा चैप्टर अपा लेके आया है ओ है जी एसेट्स बेस एंड सॉल्ट जो की दस्मी क्लास दा सेकेंड चैप्टर है जी ठीक है जी तेदे विच भी आपा एंसी क्यू दे नाल ही पूरी त्यारी करेंगे जिदा के सिपल दो चैप् टेस्ट भी हो गया सी नदा भी आपका कोशिश करांगे कि उस तरीके नाली करांगे सो शुरू कर दिया जी चैप्टर एसेट बेस एंड सॉल्ट तिजाब खार अते लून ठीक है जी फस्ट कोशन है जी कैल्शियम कार्बोनेट इस दा केमिकल फॉर्मूला ओ यह मैं पहले जी सी ए सी ओ थ्री सी बड़ा ए चोटा फिर सी फिर ओ फिर फिर पैराच थ्री ठीक है जी कैल्शियम कार्बोनेट दूजा स्वाग और एडिशन ओफ डेलूट एचे लен 2017 कि प्रोपर ऐक्शाइड दिविच ज़्यदोसी एचे यल परन एन दृस्टी और कालर ब्लू-ग्रीन होल जान दा क्यों हो जान दा क्योंकि ओदिव मैं कि बंद या क्योंति को पर क्लूराइड बंदा या copper 2 chloride बन दा copper 2 chloride बन दा cuCl2 ठीक है जी copper 2 chloride बन दा cuCl2 ए चीज तुसी बिलकुल ही त्यान देविच रखनी है ठीक है जी तुसी यह दी reaction भी याद रख सकते हो copper oxide यानी की CuO ए देविच आसी HCl पा रहे हैं है है कर रहे हैं ते बन की रहा जी CuCl2 CuCl2 नाल की बनना जी H2O ठीक है जी क्योंकि metal oxide हुंदे ना इस बेसिक निचर हुंदे आप अगे जाके भी करांगे जदो भी कोई भी बेस ते जदो एसिड रियक्ट कर देया ना की बन दाया सॉल्ट ते वाटर बन दाया जो metal oxide हो जनरली बेसिक निचर हुंदे या यानि कि यो खार हुंदे या थे खार ते ते जाब जदो आपस्च रियक्ट कर देया बन दा किया लोन बन दा ते नाल पानी बन दा ते असी जदो एदी बैलेंसिंग करनी है जो आसी पिछले जैप् कर दिया तरह सही ऑप्षिन है जी ऑप्षिन नमबर ए साथ पॉइंट जीरो तो लहें के साथ पॉइंट आठ तक तब पी एच एक जो सटेकोलो स्केल हुंदा ना पीएच स्केल लुगा 0-14 तक ठीक है विचका आरेक साथ तरह साथ हुंदा जी निजी निजी नूट्रल ज सब्सक्राइब सक पॉड़र जा रहे हैं चाहे एसीड वाल जा रहे हैं चाहे बेस बेस जारे हैं ुना ज्यादा वीक एसेड या वीक बेस ह 들고 गोरे सथबर उत्ये ना ठादा बेस द बलक्यों नि्यूट्रल हुं सब्सक्राइब ठीक है अगर पीएच होगे तेरा या चौदा या तेरा पॉइंट चार ओगी होगे स्ट्रॉंग बेस ते अगर पीएच होगे आठ या नौ वो थोड़े जे वीक बेस बंड जांगे ठीक है जे नेक्स चल देया चौथा कोशन अब बेसिक सल्यूशन पुड है पीएच ओफ केड़ा एक बेसिक सल्यूशन आथा पीएच किन्ना होगा देखो सी पढ़के हैं या एक वला एसिडिक साथ वला न्यूटरल दो वला एसिडिक ग्यारा वला की होगा बेसिक यानि सही आप्शन है जी चौथेदा दी नेक्स कुश्चिन विच ओफ दा फॉल्विंग सॉल्ट डज नोट कंटेन वाटर ओफ क्रिस्टिलाइजेशन नहीं होंदा उन स्वाला की वाटर ओफ क्रिस्टिलाइजेशन होंदा किया तो उनमें दास जिनना होंद एक फॉर्मूला होंदा है आजी सी यू एसो फूर डॉट फाइव एच पांच वाटर लग गया ना इन्हों सी वाटर ओफ क्रिस्टिलाइजेशन केनने या चीज तो सित्यां रखनी होंदा ता आंसर है जी बी वह बेकिंग सुड़ा क्यों नहीं होंदा सुनलो जिड़ा ब्लू विट्रियोल ना ब्लू विट्रियोल दा फॉर्मूला की होंदा जो मैं लिखिया इन्हों केंद या कॉपर सलफेट पेंटा हाइड्रेट पांच तो बनेया जी पेंड़ा वाटर तो बनेया हाईड्रेट या क्लर ब्लू हुन दा यहां ऐस करके इन्हों असी ब्लू विट्रियोल भी केंदे नहीं होंदा इदा फॉर्मूला नोट कलो एन तो त्यों गार्बोनेट देहां तीसरा है वाशिंग सोडा था फॉर्मला हुणदा एन्ने टू सीयो थी जेन्टो गेंदेगा पर छाथो नाल या त्यों नाल था सोडियं नायुदर्च कार्बोनेट डैकका खाईड्रेट मतलब था डास चोते हैं जी जिपसम जौ समदावार्पम नोट कालो सी एसो फोर सी एसो फोर डॉक टु ए мног कैल्शियम सल्फेट डाय हाइड्स या कैल्शियम सल्फेंट बाई हाइड्स इनमिने नोट कालो यए लेकंकि Anthrop fraji नगई है आहा ंस या बेकिन की उन्दा ते नोट का लो फैरस सल्फेट है एप्टा हाइड्रेट डॉट सेवन एच टुए फैरस सल्फेट डॉट है डॉट है डॉट कलर उंदा जी ग्रीन सो चोट्थेदा सही आंसर सीजी ऑप्शन नमबर भी इस सारे नोट का लो तुसी कोशन नेक्स्ट पंजमा कोश्चन विच अफ दा फॉल्विंग सोल्यूशन्स विल टर्न फिनॉप्थलीन पेंट के नोट को फिनॉप्थलीन है कि या फिनॉफ्थलीन एक इंडिकेटर रहा इंडिकेट कर दाया एक दसदाया कि केड़ी चीज एसेडिक का तेजाबी या ते केमिकल्स तो बंदेया जू नैच्छनल इंडिकेटर हा ओजे वेच अदा हल्दी यानिकी टर्मरिक उस तो लावा चाइना रोज वगयरा वक्रे वक्रे आ जान देया सिंथेटिक वेच मिथाईल ओरेंज फिनॉफ्थलीन वगयरा आ जान देया ठीक है जी ते फिनॉफ्थ लेकिन अगर अशी फिनॉफ्थलीन नो किसे बेस देविच पादेए जोदोवी अशीनु किसे बेस देविच पावांगे ता ओस केस देविच एधा कलर होजएंदा पिंक nouveaux एइं función सल्यूशन सल다 s अंसरेंगी पोटाँ सीई हाइड्राढ्राइड क्योंकि यह एक बेशिक सोयूशना हाइच सीई हुन्दा हाइड्रोपोरिक एसिड नाम सेटा कार्बन डायक्साइड दी नेचर एसेड़ी खुंदी है सल्फ्यूरिक एसिड नाम देवेची एसेड़ है पोटाश्यम हाइड्रोकसाइड जो की एक बेस है ते बेस देविच फिनॉफ्शनी दा कलर हो जन्दा पिंक ते इस करके सादिकोल जो सही ऑप्शन है ऑप्शन है ज क्या ओदा पी एच किन्ना होगा देखो मैं तोनकी दस्या सी के जेड़ा एसेड आ ओदे विच की हुंदा या हाइड्रोजेन आयन यान की एच पॉस्टिव लालो मैं पहले एच दस्या सी वह एक निश्यानी जसी सी पछानन देली जो एसिड देविच आयन हुंदा एच प किया चार औप्शन आ चार आप्शन देविच्व सब्तो स्ट्राउंग एसेड के डाया जीदा पी एच सब्तो काट होगे सब्तो कट पी एच के डाया ऑप्शिन नंबर भी दा यानि 1.8 ते क्योंकि ये सब्तों ज्यादा एसेड है का एदा मतलब इदे विच्छ सब्तों पॉस्टिव ती मत्रह होएगी मुझे दूसरी गल अगर पुछले केड़ा सब तो ज्यादा बेसिका आपना सी पीएच टैन वाला ते इना सारे विच्छो सब है तो काट एच पॉस्टिव ती मत्रह के देज्ट पीेच टैन वालें क्यों कि जिदा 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 आसी एक पोस्टिव तो ब्यस्ट वलबद देया है ता एक पॉस्टिव होज़ा ज्यादा आया ऐस कंपेर्ड तु ओँए नेगाटिव इद दे अगर आसी बेस दीगाल करते हैं तो बेस देविच ओएच नेगटिव दी मात्रा ज्यादा है लेकिन एच पॉस्टिव दी मात्रा कट हुंदी है ठीक है एक जन्टरल रूदा नेक्स कोश्यन कि देख कि साढ़े पेट दे विच जदो असी खान दे हैं खाना जो डाइजेशन वंदी या फूड पच्दा आया उस वेले कुछ गैस्ट्रिक जूसिस रिलीज हुंदे या उना देना याद रखियो वह ऐसे डिक नेचर दे हुंदे हुंदे है ठीक है ता उ जिए ना करके जीरो बॉस ट्रॉंग ऐसे डूंदा इसकर के जीरो आंसर नहीं आना सही आंसर है जी लेस देन सेवन ठीक है नेक्स कोश्यन वाल चल देंगे कि थो यीजए कि यह बेस पानि चुक पूल जन्द आया पानी जिन्होंसी मेंक अबेस पानिच नहीं कोल जन्द याओटा धूंधा फिर हैई यह लिए फेजंगे लिए यादे दे लिए लिए चीज़ पतलन दो लग लग या कि आल या कि यह विज्गों पानी चुद सबस्क्राइब कि जो लून हुंदेया, जो सॉल्टा, वो जन्दली की हुंदेया, वो हुंदेया जी, आयनिक कमपाउंट्स, आयनिक कमपाउंट्स किया, जिले वे चिकोई ना कोई पॉस्टिव ते नेकिटिव चार्ज बन जिले, मैं ना पिछले चैप्टर चो एक्जांपल है, ना, सोड तुसी देखो, एदे वेचे भी आयन बन गया पॉस्टिव चार्ज, एचे बन गया नेगटिव चार्ज, यानि कि एक ही हुंदेया, जन्रली आयनिक इन निच्चर, नेक्स कोश्चिन, विच आफ दा फॉल्विंग प्रॉपर्टीज इस क्लोजली रिलेटेटेट टू एस बेस, बी फॉर बिटर, बी फॉर बेस, एक कोड़े होगे, सो अगर विडियो वदिया लाग रही ते लाइक कर देए हो, चैनल नो जरूर सब्सक्राइब करके फ्रेंड सेना शेयर कर देए हो, जो भी एटिटी उनाट चुरान मेरी तियारी कर रहे है है, उमीर्या कि विड देखो एक सोडिया मा, सोडिया माना, सोडिया मेटल हा, इन्हों अपाँ पाणी नाल रियक्ट करवाने है, ठीक है, इन्हें बढ़ना किया, एन ए ओच बन जाना, मैं रियक्शन दी बैलेंसिंग नहीं किती, मैं एक सिंपल गाल दस लिया, कि एक बेस नो तियार करन लई, असी मैटल, नो एक्टिव मैटल ना मतलब हा रीक्टिव, जो कि काफी ज्यादा रीक्टिव होगे, असी एक मैटल नो, किन्द रियक्ट करवाने है, पानी देना, कि ते की बंण जान दा, एक बेस तियार हो जान दा, एक चीस तो सी त्यान दखनिया इंपॉर्टेंट हा, स सही औप्षिन हेजी औप्षिन नमबर दी चल जाए जी नेट्सक्शन वरें डिजो दो जिंक रियक्ट करऊंगा डेलमाग बन्ना किया याद रिक्षियों बन्नाया शुडियम सिंकेट एंट है ट्रोजें डेस बन्निया sodium zinc rate था formula नोट कर लो Native two oh कि इन रही है hydrogen gas reaction we note कर लो कि जगो जिंक ZN react करदा sodium hydroxide यानि की NaOH देना तहीं जो तो balancing करांगे देगे पारंगे 2 Na2 ZN O2 प्लस H2 A तो आड़ा जो सही option है option है जी option नमबर B चल दिया next question वाल tomato is a natural source of which acid tomato देवे चिकेड़ा acid हुंदा या तो याद कलो tomato देवे चुंदा oxalic acid citric acid खटे fruits देवेच मिल जानदा या टाटरिक acid तो अनू टैमरेंड यानि image मिल जानदा acidic acid तो अनू मिल जानदा vinegar यानि की सिर्के देवेच नेक्स question चल देए जी brine की या brine है गा जी aqus solution of sodium chloride यानि की जदो असी नमक नू पाणी देवेच कोल दिनने या उनू असी brine के ने या option नमबर C अगर सोखे तरीके ना याद रखना ते राखलो याद गरा रहा रहा वला पाणी जेना असी गरा रहे कर देए ठीका जी याद रखना रहा का सोखा जा तरीका एकवस मीज पाणी वाल सुडियम को राइड नेक्स कोश्चन किन्दे जिप्सम नू किन्ने टैंप्रेचर ते गरम कर देया कि यो पी यानि की प्लास्टर ऑफ पैरिस बंड जंदत सही है जी option नमबर भी ता याद रखो जिप्सम दा फॉर्मूला आसी कीता सी एक सेक्ड सी ए एसो फॉर दॉट टू एच्टू ओ ठीक है जी आज जिप्सम दा फॉर्मूला ते पी यो पी दा फॉर्मूला की यंदा आया सी ए एसो फॉर हाफ दूओ एदे विच भी water of crystallization है गा या इन्यों के ने कैल्सियम सलफेट है्मी हाइड्रेट हैमी मीज अध हैड्रेट मीज पानी कैल्सियम सलफेट हैं मी हाइड्रेट भी एन्नुक या जा सकता है किन्य डिग्री ते 100 अगर 100 ऑच वाद प्लास्टर बंढ जाना जो कि किसे वी कामदा नहीं रेंदा सो डिग्री दी जगाते सो डिग्री सेल्सियस जगाते 373 केल्विन भी लिख्या आ सकता या ए चीज तो सी दमाग ची रखनी के नेक्स gauche किदो किन्हें वार्टर मॉलेक्यूल 저 हाइडेट इड कैल्शियम सलोफेट देविच। फॉड्यूला दुकशियम उपर ही यूँपर ही लिख्धियर नेक्स कि स्वोडियम कार्बोनेट एक लून जो कि बेसिक सॉल्ट है तो अगर अगर स्ट्रॉंग एसिड ते स्ट्रॉंग बेस आपस्च रियक्ट करके सॉल्ट बनाना ता ओ सॉल्ट बनदा न्यूट्रल न्यूट्रल मींज ना ता एसे डे का ते ना ता बेसिका पेलिकल क्लेर हो गई हो न अगर स्ट्रॉंग एसिड ते वीक बेस आपस्च रियक्ट करें ता देखो जीडी चीज़ स्ट्रॉंगा उदा पढ़ला पा रही है जो मैं पहले मुझा सैसे कि एस सिर्थे विच एच पॉस्टिव भी है गया ओएच नेगिटिव भी है गया लेकिन उन्हों प्रेक्ष एच पॉस्टिव भी मत्रा ज्यादा सिमिलर केस देविच अगर स्ट्रॉंग एसिट वीक बेस रियक्ट करें देको सॉल्ट ता बढ़ना या पर वी नेचर की होगी एसिडिक होगी पानी ता बढ़ना यह बढ़ना ठीक है क्योंकि एसिटे बेस मिलके सॉल्ट प् अगर वीक एसिटे वीक बेस रियक्षिन होए तो सॉल्ट की बनेगा न्यूट्रल स्वाला साथ इकोलों कि सोडियम कार्बनेट बेसिक सॉल्ट आ उन्ता तो नों पता लागी गया बेसिक क्यों हो क्योंकि एदा जो एसिड हो वीका थे बेस की या स्ट्रॉंग सो सही ऑप् यानी की CL2 देना रियक्ट करदाया ते बंदा किया सा डेकोलो बंदा है जी ब्लीचिंग पाउदर ब्लीचिंग पाउदर बंदाया एचीज तो सी त्यान रखनी या ठीक है जी चल देनेक्स कोश्चन वल ये दी रियक्शन वी नोट कर लो कैल्सियम हाइड्रोकसाइड सी एओच ट्वाइस जदो क्लोरीन ना रियक्ट करदा थे बंदा ब्लीचिंग पाउटर फॉर्मला नोट कर लो सी एओओव चील टू नाल बंदा जी वाटर ठीक है ते ब्लीचिंग पाउटर नूँ होर केंद ना वो केरिएसड असलोन नेश्चनल सोर्स याद रिखें ओंदा जी साडेकोलो मेथानोइक ऐसद नीता नोगा से दा फॉर्मला लेखलो एच शी जो नेटल स्टेंग हो गई या बी श्टेंग हो गई ओदे विच भी मीठटान ऊएक एक मिट स्टोरे जो सारे टुथ दा एनैमला वो का दा बने आ हुंदा ओ बने अंगों दा जी सादे कोलो कैल्सियूं फॉस्फेट कैल्सियूं फॉस्फेट दा प्यान रखना या ते ही न नहीं है मतलब कि केड़ा कैलो बेसिक सॉल्ट आया केड़ा न्यूट्र आला एक चीज ते आन रखो फॉन एदि जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नमबर डी मैं दास दिना क्यों क्योंकि इत्थे तो अनों की नजर आ सलफेट सलफेट केड़े एसिड जो एच्टू एसो फॉर एक स्ट्रॉंग एसेड दूज़े चीज तो नुकी नजर आ रहा है क्लोरीन क्लोरीन केड़े एसिड चो मिल दा एक स्ट्रॉंग बेस देखो चीज त्रॉंग एसिड केड़ा या वीक एसिड देखो सी एच थ्री सी ओ ओ एच जो सोडियम आवला जो सरकॉप्शन नमबर डी या सुडियम एसिटेट एजड़ा सॉल्ट आना एवीक एसिड के स्ट्रॉंग बेस तो बनिया इस करके बेसिक सॉल्ट आइस अटकुल एसिडिक सॉल्ट नहीं है सॉडियम एसिटेट नहीं है नेक्स्ट आजें केंदे के असी मीनू रेन नू एसिड रेन केने या कदों जदो उदा पी अच पांच पॉइंट छे तो काट होवें अगला कोशन आसी का रहा हैं कि जो सॉडियम हाईडरोकसईड एक यह एक स्ट्राउंग बेस है अच्छे प्चान दस्दाया कि स्ट्राउंग बेस टेडे हुन देया यह विक बेस ना पानिच पानते पूरी तरह ना आइनाईज ओजंक ठीक अजदा सोडियम हाईडरोकसईड और उनू पानिच पाईए नकी लेकिन वीक एसिड नहीं हो गया लास्ट वोशन बहुत ज्यादा सॉल्ट ना पाणी नू एब्सॉब कर लेंदे या बाता वरंदे विच्छो एट्मॉस्फेर जो नमक भी या नमक दानीच पया होगे लून दानीच लून पया होगे वो मी वाले मौसम देवेच ना की करदाया पाणी नू सोख लेंदाया ठीक है गिल्ला हो जानदाया ओस प्रॉपर्ट नू की केंदे या मूं केंदे या डेलीक्वेसेंस तो सही ऑप्शन है जी ये दा ऑप्शन नमबर है तो वीडियो नू फ्रेंट्स जेना जरू शेयर कर अजले ये नहीं मिल दें आजी नेक्स्ट पार्ट देवेच बहुत बहुत अनुआत थेंक यू